हेलो एवरीवन, अगर आप जानना चाहते हैं कि इसकी यूपीएससी में जो ईपीएफओ का एग्ज़ाम निकला है जिसमें अकाउंट ऑफिसर और इन्फोर्समेंट ऑफिसर की वैकेंसी आई है, उनकी इस साल 2023 में कितनी कट ऑफ जा सकती है, तो हम उस कट ऑफ को देखेंगे कि 2017 में कितनी कट ऑफ गई थी और 2021 में जो कितनी कट ऑफ गई थी, उस हिसाब से 2023 में कितनी कट ऑफ जा सकती है। ठीक है जी। जो 2017 में वैकेंसी आई थी दो सौ सत्तावन वैकेंसी आई थी आपकी। जो 2000 आपकी 21 में वैकेंसी आई थी वो 421 वैकेंसी आई थी। फिर उसके बाद अगर हम बात करें नेक्स्ट पॉइंट की, तो जो 2017 में जो बच्चे बैठे थे एक लाख छियालीस हज़ार चार बच्चे बैठे थे। ठीक है जी। और उसमें से जनरल के जो बच्चे बैठे थे उनसठ हज़ार एक सौ पचपन बैठे थे, ओबीसी के तिरपन हज़ार तीन सौ बैठे थे, एससी के सत्ताईस हज़ार पाँच सौ तैंतीस बैठे थे, एसटी के छः हज़ार सोलह बच्चे बैठे थे और टोटल एक लाख छियालीस हज़ार चार बच्चे बैठे थे 2017 में। अब हम बात करते हैं 2017 के बाद 2021 में कितने बच्चे बैठे। अब हम 2021 की अगर बात करें तो उसमें बैठे दो लाख तीस हज़ार बच्चे, यानी दो लाख तीस हज़ार का बच्चे का मतलब हो गया करीब करीब अस्सी एक एक लाख पचास हज़ार प्लस अस्सी, मतलब ये अस्सी पचासी हज़ार बच्चे और बढ़ गए। तो इसमें ई ई डब्ल्यू एस के सत्रह हज़ार और जनरल के मतलब ये हो गए करीब करीब एक लाख बच्चे जनरल के बैठे अब की बार, और ओबीसी के बयासी हज़ार बैठे, एससी के एससी जो सैंतीस हज़ार बैठे, एसटी में बारह हज़ार अस्सी बच्चे बैठे। इस तरह से तो अब की बार कितने बच्चे बैठ सकते हैं? अब की बार ये मान के चलो करीब करीब तीन लाख बच्चे इस एग्ज़ाम में बैठेंगे अब की बार, मतलब टाइम के हिसाब से अवेयरनेस भी बढ़ती है, तो इस बार करीब करीब तीन लाख बच्चे बैठेंगे। ठीक है जी। अब बात करते हैं हम जो कैटेगरी वाइज जो हाँ, सीट आई थी जनरल की, उसमें सीट थी एक सौ तिरसठ चार सौ इक्कीस में से, ओबीसी की थी एक सौ ग्यारह, एससी की इकसठ थी, एसटी की तैंतीस थी, ईडब्ल्यूएस की बयालीस थी, पी जो फिजिकल हैंडीकैप्ड एचआई की थी आठ और पीएचओएच की थी तीन, इस तरह से चार सौ इक्कीस थी। दो हज़ार सत्रह में कितनी आई थी? दो हज़ार सत्रह में जो जनरल की वैकेंसी आई थी एक सौ आठ आई थी, ओबीसी की एक सौ दस आई थी, एससी की बत्तीस थी, एसटी की सात वैकेंसी थी। ठीक है जी। अब की बार वैकेंसी आई है चार सौ अठारह। तो अब हम बात करते हैं नेक्स्ट जो हमारा पॉइंट है कि टेस्ट की मेरिट कितनी गई थी। टेस्ट की मेरिट उस टाइम पे गई थी साढ़े उनचास नंबर, ओबीसी की साढ़े चवालीस, एससी की साढ़े बयालीस, एसटी की साढ़े तैंतालीस और पीएच की ओएच में तीस, पीएच एचआई में गई थी आपकी तैंतीस। इंटरव्यू के इंटरव्यू में जनरल के लिए चाहिए पचास, ओबीसी के लिए चाहिए पैंतालीस, एससी के लिए चाहिए चालीस, एसटी के लिए चाहिए चालीस, इस तरह से हम बात करते हैं अभी इन रिटर्न टेस्ट की। रिटर्न टेस्ट में उस टाइम पे गई जनरल की पचास, ओबीसी की चवालीस, एससी की बयालीस और एसटी की तैंतालीस। ठीक है जी।
और इस बार कितनी गई? इस बार एक सौ सतासी गई जनरल की। अब आप सोचोगे एक सौ सतासी कहाँ से आ गया एकदम। ये है तीन सौ नंबर में का, पहले सौ नंबर का टेस्ट था उसे तीन सौ में कन्वर्ट कर दिया, तो करीब करीब जो पचास परसेंट पे जो मेरिट लिस्ट गई थी वो पचास परसेंट से बढ़ के बासठ तिरसठ परसेंट करीब चली गई, यानी तेरह नंबर और बढ़ गए। ओबीसी की भी जहाँ पे आपकी पिछली बार जैसे दि, कम दिख रही थी ये बढ़ के एक सौ तिहत्तर हो गई, एससी की एक सौ साठ हो गई, एसटी की एक सौ छप्पन हो गई, ईडब्ल्यूएस की एक सौ इकहत्तर हो गई। इंटरव्यू की वही रहेगा सेम। और अगर हम बात करें फाइनल सिलेक्शन की तो इसमें फाइनल जो सिलेक्शन गया था वो गया है आपका दो सौ उनसठ पे जनरल का, ओबीसी का दो सौ चौवालीस पे, एस एस सी का दो सौ चौंतीस पे, एस टी का दो सौ इकतीस पे और ई डब्ल्यू एस का दो सौ छियालीस पे, पी एच एच I का गया एक सौ उनहत्तर पे और पी एच ओ एच का गया दो सौ बयालीस पे। अब हम चलते हैं दो हज़ार सत्रह में जो फाइनल सिलेक्शन हुआ था ना वो गया था एक सौ दस नंबर पे, यानी एक सौ दस नंबर का मतलब ये हुआ कि आप डेढ़ सौ मतलब उसको तीन से मल्टीप्लाई कर दो, डेढ़ सौ पचास और दो सौ, तो इस हिसाब से ये इस चार सौ में से ये जो नंबर आए हैं इसमें से इनको एक सौ दस नंबर पे गया है और इस तरह से ये करके आपकी गई है मेरिट। फिर हम बात करें हाईएस्ट नंबर की, तो पिछली बार जब हाईएस्ट नंबर, पिछली बार क्या था पचास पचास की मेरिट थी, पचास पचास की वेटेज थी। अब की बार क्या किया, जैसे मान लो इन्होंने टेस्ट किए और इनके पचास पचास नंबर लगा लिए ना, तो इसको डबल कर दो जितने हैं ना सबके। पिछली बार गई दो सौ बीस पे जनरल की, अब दो सौ बीस से बढ़ के दो सौ उनसठ हो गई सीधी, और इस हर में जो इसमें दो सौ चौवालीस बढ़ गई, इसकी दो सौ चौंतीस हो गई। तो अगर हम इस बार की बात करें तो दो सौ अठारह मतलब चार सौ अठारह वैकेंसी आई है, और ये मान के चलो कम से कम जो जाएगी अब की बार दो सौ सत्तर नंबर पर फाइनल सिलेक्शन जाएगा। दो सौ सत्तर नंबर से ज़्यादा हो सकता है, एक नंबर कम नहीं होगा, एक नंबर भी, ठीक है जी। इसी तरह से ओबीसी की भी बात करें हम तो इनकी भी 200 आ, पिछली बार के कंपैरिजन में अब की बार 244 में 15 नंबर और जोड़ लीजिए आप, आ, तो करीब करीब इतने इनके दो सौ दो सौ साठ इकसठ नंबर पे इनकी जाएगी। और एससी की भी आप 15 नंबर जोड़ लीजिए और ढाई सौ नंबर पे इनकी जाएगी, और एसटी की भी करीब करीब दो सौ पैंतालीस छियालीस इनकी जाएगी, ठीक है जी। तो अब की बार आपको आ, अगर इसमें आपको कोई वो लग रहा है कि अपना आप कोई सुझाव देना चाहते तो आप मुझे बता सकते हैं। लेकिन जहाँ तक मैं बोलूँ कि दो हज़ार जो तेईस का जो कट ऑफ जाएगी उसमें बच्चे बैठेंगे तीन लाख से ऊपर, ठीक है जी, और तीन लाख से ऊपर बच्चे जाएंगे। प्री की जो कट ऑफ जाएगी इस बार, पिछली बार गई थी एक सौ सतासी, अब की बार दो सौ पे जाएगी जनरल की, और ओबीसी की ओबीसी की जाएगी एक सौ पिचासी के आसपास।
एससी की जाएगी 170 से ऊपर ऊपर, एसटी की जाएगी 170 से नीचे नीचे जाएगी, मतलब एक सौ पैंसठ, एक सौ सत्तर के बीच में रहेगी। और ईडब्ल्यूएस की 180 से ऊपर जाएगी। और जो पीएच की जो है उनकी एचआई में जाएगी 110 जाएगी और जो ओएच में जाएगी एक सौ पैंसठ करीब करीब। ये मान लो 10-15 नंबर हर में बढ़ेंगे। और अगर आपको आपका कोई आपको लगता है कि ये चीज़ सही नहीं है तो आप मुझे कमेंट करके इसका बता सकते हैं। और आपको नेक्स्ट वीडियो किस पे चाहिए, आपको कोई और पर्टिकुलर जानना है बुक्स वगैरह के बारे में, मटेरियल वगैरह के बारे में, तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। आप मेरे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। इस वीडियो में thanks, have nice day.